Hello guys, Archana here. आज मैं आपसे शेयर करूंगी एक और वीडियो। तो ये आज बॉक्स नहीं है क्योंकि मैंने इसे ऑर्डर नहीं किया है, मैंने इसे ख़रीदा है जहाँ से मैंने अपना हेयर ट्रीटमेंट लिया है, पार्लर से ही। तो इसकी मुझे पूरी कॉस्ट पे करनी पड़ी है जितना एमआरपी है इसका। बट कोई नहीं, अगली बार मैं इसे फिर से अमेज़न से ऑर्डर करूँगी और आपसे फिर से लिंक शेयर करूँगी कि कहाँ से आप आ, सस्ते में परचेज कर सकते हैं। ये है यूटिका प्रोफेशनल का hair colour, ammonia free cream hair colour. तो ये हमारे बालों को हेल्दी भी रखता है और शाइन भी लाता है। क्योंकि मेरे हेयर ट्रीटमेंट ट्रीटेड हेयर हैं, स्मूथनिंग एंड कैरेटिन ट्रीटमेंट, तो ये Hair Color बेस्ट है। और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ कि क्यों अपने बालों पे Hair Color लगाना चाहिए। आप Hair Color लगाइए, नुकसान नहीं है, बट ये कि वो अमोनिया फ्री हो, सल्फेट फ्री हो। ट्रीटेड हेयर पे सल्फेट फ्री होना चाहिए, पैराबेन फ्री होना चाहिए, अमोनिया फ्री होना चाहिए, ताकि आपके जो ट्रीटेड हेयर हैं उसको नुकसान ना पहुंचा सके। तो ये बिल्कुल सेफ़ है। ये बॉटल है एक हज़ार एम एल की और ये भी काफ़ी ज़्यादा चलने वाली है, काफ़ी कॉस्ट, बिल्कुल कॉस्टली नहीं है ये। ये है थ्री सेवेंटी फाइव की बॉटल, एक लीटर की, और ये भी एक साल चलने वाली है। अगर मैं हर महीने भी करती हूँ तो मेरा चल जाएगा। ये है टू सेवेंटी फाइव की ट्यूब, जो ये एक्टिवेटर है और ये है क्रीम, जिसमें दोनों को बराबर बराबर मिक्स करके मुझे लगाना है। और दूसरी चीज़ ये कि मैं पूरे हेयर लेंथ पे इसे अप्लाई नहीं करती हूँ क्योंकि ज़रूरी ही नहीं, ज़रूरत ही नहीं है। हेयर हमारे ग्रे होते हैं रूट से, और हर मंथली इतना इतना हेयर हमारे अगर दो इंच भी या एक इंच भी हेयर ग्रो करते हैं तो हमें सिर्फ वहीं पे अप्लाई करना पड़ता है, बाकी के पूरे लेंथ में अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये permanent Hair Color है। अगर मैं एक बार अप्लाई कर लेती हूँ तो हेयर जो ग्रो करके नीचे जाते हैं वो कलर्ड ही रहेंगे, जो रूट से निकलते हैं वही ग्रे होते हैं। तो इसलिए मैं महीने में सिर्फ एक बार अप्लाई करती हूँ, पूरे महीने अच्छे से वॉश करती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। permanent Hair Color है ये। इसके पहले मैंने इस्तेमाल किया था लॉरियल का Hair Color. कलर चूज करती हूँ मैं डार्केस्ट ब्राउन या फिर dark brown. Black colour choose नहीं करती हूँ क्योंकि ब्लैक कलर बाद में ऐसा लगता है कि जैसे डाई किया हुआ हेयर है तो अच्छी लुक नहीं आती है, नेचुरल लुक आता है डार्केस्ट ब्राउन या फिर डार्क ब्राउन। तो बाकी आपका जो Hair Color हो, नेचुरल Hair Color, उसके अकॉर्डिंग आप कलर चूज कर सकते हैं, कई सारे शेड में आता है। तो ये यूटिका का प्रोफेशनल Hair Color है। बाकी इसके जो अनुभव है, मैं फ़र्स्ट टाइम इसे इस्तेमाल करूँगी तो बाद में मैं वीडियो बना के आपसे शेयर करूँगी और दिखाऊँगी कि कैसे क्या रिजल्ट आया। बाकी लॉरियल का मैं अप्लाई कर चुकी हूँ तो उसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट था, वो भी बहुत अच्छा कलर देता है हमारे हेयर को, permanent Hair Color वो भी है और बेस्ट है, सेफ़ है। लॉरियल का Hair Color, वो भी मैं dark brown colour shade use करती थी। तो इसके अनुभव मैं आपसे दूसरे वीडियो में शेयर करूँगी, आपके सामने ही अप्लाई भी करूँगी। और दूसरी इसमें एक चीज़ ध्यान देने वाली होती है कि इसको इस्तेमाल करने से 48 घंटा पहले ही हमें अपने कहीं भी स्किन पे, इनर साइड यहाँ पे या फिर कान के पीछे वाले स्किन पे थोड़ा सा लगा करके ये देखना होता है, टेस्ट करना होता है कि ये किसी तरह का एलर्जी क्रिएट तो नहीं कर रहा है। तो क्योंकि आप फर्स्ट टाइम इस्तेमाल कर रहे हैं तो मैं भी इसे एक बार टेस्ट करूँगी क्योंकि मैं इसे फ़र्स्ट टाइम इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसे ये 300 ये और अराउंड 300 ये 600 में मैं पूरे साल भर इस्तेमाल करूँगी अपना Hair Color. और अगर हम कहीं पार्लर में Hair Color कराते हैं तो वन टाइम का 700 से 800 रुपये वो हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग लेते हैं, तो जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है अपने पैसे खर्च करना पार्लर में। तो आप देख सकते हैं कि 600 रुपये में ही मैं पूरे साल भर घर बैठे खुद से अपने Hair Color, हाँ, grey hair को ट्रीट कर सकती हूँ, उसे कलर कर सकती हूँ। तो गाइज़ अगर आप इसे पहले से इस्तेमाल कर रहे हैं, चूँकि मेरा फ़र्स्ट टाइम है, तो आप पहले से, आपके पास पहले से इसका अनुभव होगा तो मुझे भी इसके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे इसके अनुभव ज़रूर शेयर करें ताकि मैं भी सचेत हो सकूं या फिर नेक्स्ट टाइम के लिए सोचूं। वैसे नेक्स्ट टाइम मैं फिर से लॉरियल ही ख़रीदूँगी तो उसकी वीडियो भी मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। तो गाइज़ अपने अनुभव शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अगर आपका भी फर्स्ट टाइम है तो पहले मुझे इस्तेमाल करने दीजिए और इसका अनुभव मुझे बताने दीजिए, फिर आप इसे परचेज करिएगा।